नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, हम अपनी आंखों से चराचर जगत को देख सकते हैं, पूरी दुनिया को देख सकते हैं, लेकिन स्वयं को नहीं देख सकते। स्वयं को देखना होगा तो हमें दर्पण की जरूरत पड़ेगी। ठीक इसी प्रकार अपने भीतर विराजमान उस परम तत्व का आप अनुभव करना चाहते हो, जो शांति को आप महसूस करना चाहते हो, इसके लिए आपको ज्ञान की आवश्यकता है। और ज्ञान गुरु महाराज जी का प्रसाद है। वो बोध, वो अनुभव भीतर की बात है और भीतर जाने का रास्ता गुरु महाराज जी बताते हैं ज्ञान के माध्यम है। ज्ञान तो भजन करिएगा, चर्चाओं से काम नहीं चलता, समय बर्बाद मत करिए, सत्संग सुमरण पर ज्यादा। और ज्ञान नहीं है तो ऐसे सदगुरु की तलाश करिए जो भीतर के घट के भीतर उस तत्व का अनुभव करा दे, परिचर्चा नहीं। ओम नमो नारायण। प्रदर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 31 जुलाई 2023 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पर आऊं उससे पहले आज का पंचांग। प्रथम अधिक मास श्रावण शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी, विक्रम संवत 2080 श्रावण मास की 16 प्रविष्टि, शक संवत 1945 श्रावण 9, तदनुसार सोमवार 31 जुलाई 2023 सूर्यकालीन तिथि त्रयोदशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट, अगली तिथि चतुर्दशी होगी। सूर्यकालीन योग विषकुंभ योग है। योग का समाप्ति काल रात्रि ग्यारह बजकर पांच मिनट पर, अगला योग प्रीति होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है। करण का जो समाप्ति काल है सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र पूर्व आषाढ़ नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव और नक्षत्र की जो समाप्ति है वो शाम छह बजकर अट्ठावन मिनट पर, अगला नक्षत्र उत्तराषाढ़ और नक्षत्र स्वामी सूर्यदेव। यानी आज चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। चंद्रदेव धनु राशि में। आज के जो ग्रह योग आए गए, प्रातःकालीन लगन कर्क लगन है। कर्क राशि में सूर्य, धनु राशि में चंद्रदेव, सिंह राशि में मंगलदेव, बुधदेव और शुक्रदेव, मेष राशि में बृहस्पतिदेव और राहुदेव, कुंभ राशि में शनिदेव, तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 31 जुलाई 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर 12 बजे से लेकर दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक है। अवधि छप्पन मिनट है और ये छप्पन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। शुभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर पांच मिनट से लेकर सुबह दस बजकर छियालीस मिनट। लाभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर पचास मिनट से लेकर शाम पांच बजकर बत्तीस मिनट।
अमृत का चौकड़िया शाम पांच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो प्रातः साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल का शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आपकी। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व दर्पण में मुंह देकर कुमकुम और केसर का तिलक लगाकर यात्रा पे निकलते हैं तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों और साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है, इसलिए आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरी ओर से कोई बंधन नहीं है। हाँ, जब आप यात्रा के लिए आज के दिन घर से बाहर निकले तो सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ ओम चंद्रमौलेश्वराय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करके राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 31 जुलाई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 31 जुलाई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो ये उपाय पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों उपाय करें। अगर आपका जन्मदिन है तो ये उपाय आप स्वयं करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम भगवान शिव परिवार को जल गंगा जल से स्नान कराए। याद रखें, नंदी भी शिव परिवार का सदस्य है तो उन्हें भी जल अवश्य चढ़ाए। तत्पश्चात श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते 108 अखंडित चावल श्रद्धापूर्वक भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करें। चावल अर्पित करने से पहले पीला चंदन का लेप भगवान शिव के शिवलिंग पर जरूर करें। तत्पश्चात श्रद्धानुसार श्वेत वस्त्र, मिश्री और चावल का दान 9 वर्ष की कम आयु की कन्याओं को देने से पूरा साल खुशियों से बीतेगा। ये उपाय हर सोमवार को करें और साल भर करें, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव नवम भाव में संचरण कर रहे हैं और नवम भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं।
गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय को लेकर कड़ी मेहनत, कठिन और संघर्ष करना पड़ेगा, धैर्य का परिचय देना पड़ेगा, सकारात्मक सोच रखनी पड़ेगी और उत्साह और उल्लास बना के रखना बहुत जरूरी। आपने ऐसा किया तो आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, नौकरी में उत्तम अवसर मिलेंगे और लेन देन की जो आवश्यकता वो पूर्ति आराम से हो जाएगी। वैसे नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि आज पारिवारिक सहयोग अच्छा रहेगा और पारिवारिक सहयोग से आवश्यक जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सक्षम रहेंगे, लेकिन स्वार्थ से बच के रहे, संयम से काम करें तो उत्तम अवसर मिलेंगे। आप युवा हैं, सिविल इंजीनियरिंग में हैं, खेल के मैदान में, फिल्म इंडस्ट्री में है, पत्रकारिता है, मीडिया में है, पारिवारिक रजामंदी से काम करिएगा, सफलता में चार चांद लग जाएंगे, क्योंकि आज क्षमता दिखाने का अवसर मिलेगा, बौद्धिक क्षेत्र में कार्य भी सफल होंगे, लेकिन थोड़ा सा पारिवारिक रजामंदी चाहिए कार्यों में। क्या करें, अपने उत्तरदायित्व के प्रति सचेत रहे। क्या ना करें, भूमि और भवन संबंधी कार्य में पूंजी निवेश आज नहीं करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम क्राम क्रीम क्रॉम श भौमाय नमः, मंगलदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। और बात करते हैं वृषभ राशि, अष्टम भाव में चंद्रदेव। अष्टम भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण कर सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रही, अनावश्यक परेशानी है। पारिवारिक जीवन में उठापटक है, नौकरी और व्यवसाय में हानि का संकेत है और स्वास्थ्य में भी गिरावट नजर आ रही है। आज चिकित्सा पर खर्च है, धन हानि के साथ साथ मान सम्मान की भी चिंता है। पारिवारिक क्लेश को बढ़ावा नहीं देना है, समझौतावादी नीति अपनाना, अन्यथा परेशानी है और यात्रा कष्टपूर्ण रह सकती है, लापरवाही नहीं करें। आज अनैतिक कार्यों से दूर रहना बहुत जरूरी है, प्रपंचों से अपने आप को दूर रखना बहुत जरूरी है, अन्यथा मोटा नुकसान है। युवा और विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत, कठिन संघर्ष करना पड़ेगा, थाली में परोस कर नहीं मिलेगा। आज आप क्या करें, सचेत रहे अपने विचारों के प्रति, अपने रिश्तों के प्रति और परिवार की सुने और परिवार के साथ रहिएगा। क्या ना करें, वाद विवाद को बढ़ावा ना दे। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः, शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नंबर नाइन। और बात करते हैं मिथुन राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव और सप्तम भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय अनुकूल है। कारोबार के क्षेत्र के, कामकाज के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में आसान कुल सफलता और धन लाभ होगा और किसी मित्र और विशेष आगंतुकों के संपर्क से उन्नति के साधन बनेंगे। सामाजिक और पारिवारिक क्षेत्र में वर्चस्व बढ़ेगा, धन की आवक बढ़ेगी, डेली इनकम बढ़ेगी, रोजगार के अच्छे साधन उपलब्ध और रोजगार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा और व्यवहार संबंधी परेशानियों में कमी आएगी। युवा और विद्यार्थियों को पारिवारिक अनुकूलता की वजह से, एकता की वजह से कारोबार में लाभ मिलेगा, नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा और सफलता के साथ साथ मनोकामना पर जरूर पूरी होगी। क्या करें, ईमानदारी से सहयोगियों का साथ दें। क्या ना करें, अनावश्यक खर्च ना करें। शुभ अंक छह, शुभ अंक हरा। भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। बुद्धदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। अब बात करते हैं कर्क राशि की, लेकिन उससे पहले एक उपाय। बहुत से मित्र मेरे से सवाल कहते हैं, साहब रोजगार लेकर, रोजगार को लेकर बहुत परेशान है, कामकाज को लेकर बहुत परेशानी, कारोबार को लेकर बहुत परेशान, कैरियर में हमेशा उठा पटक रहती है, धन को लेकर तनाव रहता है, मेहनत परिश्रम संघर्ष के बावजूद भी वो नहीं मिल पाता जिनके हम हकदार हैं। तो आज सोम, जब भी सोमवार हो, सोमवार दिन उपाय करना, और सभी लोग इस उपाय को कर सकते हैं। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक अपने पूजा स्थान में मां गौरी का श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। तत्पश्चात श्रद्धापूर्वक मां के श्री चरणों में 108 मोगरे के पुष्प अर्पित करें और लगातार 40 सोमवार कर दीजिएगा। और वहीं बैठकर सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। इसी मंत्र का जाप करते हुए मां के चरणों में मोगरे के पुष्प 40 सोमवार अर्पित करने से आपकी संपूर्ण मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। चंद्रदेव छठे भाव में संचरण कर रहे हैं और छठे भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय अनुकूल है। कामकाज कारोबार नौकरी में मेहनत परिश्रम संघर्ष का पूर्ण लाभ मिलेगा। कारोबार के क्षेत्र में उन्नति के अच्छे अवसर मिलेंगे। धन लाभ होगा, मनानुकूल सहयोग प्राप्त होगा, मित्रों के साथ आमोद प्रमोद और खुशी में समय व्यतीत होगा, सुख के साधन बढ़ेंगे और कारोबारी यात्रा लाभकारी रहेगी। आप युवा हैं, देश विदेश से कैरियर और एजुकेशन से संबंधित शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। शिक्षा के क्षेत्र में शुभ शुभ समाचारों के साथ साथ सफलता भी मिलेगी। युवाओं को मनोनुकूल रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। कैरियर कामकाज में उत्तम अवसर के साथ धन लाभ की प्राप्ति भी होगी। क्या करें, कोई भी कार्य अपनों से बड़ों की रजामंदी के साथ करें। क्या ना करें, साझेदारी के कार्य में मन मुटाव ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम श्राम श्रीम श्राम स चंद्रमा से नमः। चंद्रमा के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव। पंचम भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। नक्षत्र गण इस बात का संकेत है कि आज के दिन थोड़ा सा गोचर मध्य में संयम, धैर्य और सोच समझ के काम करेंगे तो सफलता ज्यादा मिलेगी। कार्य के प्रति सजग रहना बहुत जरूरी, सतर्क रहना बहुत जरूरी। मन की स्थिति शांत और अपने नियंत्रण में रही तो धन की प्राप्ति भी होगी, कामकाज कारोबार में उत्तम अवसर भी मिलेगा और घरेलू समस्याओं का समाधान भी होगा। किसी सभा और सोसाइटी में अपना बात रखने का मौका भी मिलेगा और आपका सर्कल भी बढ़ेगा। लेकिन कब? जब आपकी मन की स्थिति शांतपूर्ण रहेगी। तो शांत थोड़ा सा रहने का प्रयास आप करेंगे तो हर क्षेत्र में आपको अच्छा मौका मिलेगा। अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहने से अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में माता पिता और परिजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा और आगे बढ़ने के अवसर भी मिलेंगे। क्या करें? अपनों की सफलता के लिए प्रयास करना बहुत जरूरी है आज। क्या ना करें? अपनों के साथ किसी तरह का धोखा ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गोल्डन। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम ह्राम ह्रीम ह्राम श सूर्याय नमः। सूर्यदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करते समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। चौथा भाव आपका निजी सुख है, आपकी माता का है, आपके परिवार का है, आपका घर का है, गाड़ी का है, चल अचल संपत्ति का है। तो इन सारे मामलों में आज अनावश्यक विघ्न, परेशान और कष्ट का संकेत नजर आ रहा है। घरेलू और कारोबारी क्षेत्र में समस्या बढ़ेगी, स्वास्थ्य प्रभावित होगा, यात्रा में कष्ट है, क्रोध पर नियंत्रण नहीं रहा तो बेवजह के विवाद से कामकाज कारोबार के मामले में अनावश्यक परेशानी और ऋण आदि का लेन देन नुकसान दे सकता है। आज अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। बहुत जरूरी है अनैतिक कार्य से अपने आप को दूर रखें, तथाकथित मित्र मंडल से सावधान रहे, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें तो अच्छा रहेगा। क्या करें? खान पान और दैनिक दिनचर्या नियमित रखकर शांत मन के साथ रहें। क्या ना करें? स्वार्थ पक्ष कोई कार्य न करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके तीस परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। बुद्धदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव और तीसरे भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचय करें। समय शुभ और अनुकूल है। स्वजनों के सहयोग से कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर के साथ साथ धन प्राप्ति के अच्छे मौके मिले और व्यवसाय विस्तार होगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। अनुकूल स्थान परिवर्तन है। यात्राएं सुखद रहेगी और भाई बंधुओं से स्नेह बढ़ेगा। प्रयास और शिक्षा के कैरियर और शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। यदि आप नौकरी हैं मैं है तो कार्य स्तर पर आपका मान सम्मान बढ़ेगा। किए गए परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा। आर्थिक तौर पर आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। क्या करें? माता पिता की सेवा करें, उनकी सुने, उनके साथ रहे। क्या ना करें? व्यर्थ की कहा सुनी में ना पड़े। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः। शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव और दूसरे भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि संयम बहुत जरूरी, वाणी में मिठास बहुत जरूरी। यदि कार्यशैली में संयम है, धैर्य है, वाणी में मिठास है तो कार्य क्षेत्र पर आपका वर्चस्व रहेगा, कामकाज करने का मौका मिलेगा, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, नए कारोबारी संबंध मिलेंगे और समाज में आपका वर्चस्व रहेगा, कुटुंब आपके साथ खड़ा रहेगा। धन की आवक होगी, धन की आवश्यकताओं की पूर्ति भी होगी, पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा और संतान का पक्ष भी आपके लिए मजबूत है। लेकिन अपनों की स्वास्थ्य को लेकर कोई लापरवाही नहीं करें। युवाओं में आत्मविश्वास बढ़ेगा। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में मनचाहे परिणाम प्राप्त होंगे। कैरियर और कारोबार के दर्शन कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा करने का सुअवसर मिलेगा और आपके प्रयासों की सराहना होगी। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होकर पारिवारिक जिम्मेदारियां पे थोड़ा सा ध्यान दे दे तो सारा दिन खुशियों से बीतेगा। क्या करें? अपनों के रिश्तों के प्रति सचेत रहना बहुत जरूरी है और रिश्ते अच्छे रहे इसके लिए मिठास बहुत जरूरी है, मधुरता बहुत जरूरी है। क्या ना करें?
जमीन जायदाद के कार्य में आज पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपकी साठ परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। ओम क्राम क्रीम क्रम श भूमाय नमः। मंगलदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह नक्षत्र शुभ फलों को देने में समर्थ है। समाज में एक वर्चस्व बढ़ेगा, सोच बहुत अच्छी रहेगी। थॉट प्रोसेस सकारात्मक रहने की वजह से सामाजिक कार्यों का मौका मिलेगा, सामाजिक सेवा का अवसर और मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। पारिवारिक जीवन खुशियों से भरा रहेगा, अपनों का सहयोग बना रहेगा। अप्रत्याशित क्षेत्र धन लाभ होगा, मन में हर्ष और प्रसन्नता बनी रहेगी। संतान पक्ष की चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। आप युवा हैं, विद्यार्थी, समय आपके लिए पूर्णतः अनुकूल है। कारोबारी यात्रा अच्छी होगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, कैरियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्या करें? व्यावसायिक उन्नति के लिए समझौतावादी नीति अपनाएं। क्या ना करें? साथियों की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी पर अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है धनराशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। अब बात करते हैं मकर राशि के लिए, उससे पहले आज का उपाय। यदि व्यर्थ की चिंताओं ने आपको घेर लिया, चिंता आपके से हटी नहीं रही है, बिना वजह का फॉल्स इल्यूजन, भय, भ्रम, भ्रांति रहती है, मन बहुत विचलित रहता है, तो सोमवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत माता पिता के चरण स्पर्श करें। तत्पश्चात एक सौ आठ बेलपत्र पर पीले चंदन से स्वस्तिक बना दीजिए। ओम शंकराय नमः या ओम चंद्रमौलेश्वराय नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए इक्कीस सोमवार भगवान शिव के शिवलिंग पर एक सौ आठ बेलपत्र अर्पित कर दीजिएगा, कष्टों से छुटकारा मिल जाएगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, बारहवें भाव में चंद्रमा, बारहवें भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी हो, कष्ट का संकेत, अत्यधिक आत्मविश्वास, क्रोध, अग्रेशन आपको मुसीबत में डाल देगा। चापलूस मित्रों से सावधान नहीं रहे तो वो शत्रु से मिलकर आप, आपके साथ विश्वासघात कर सकते हैं। धन हानि का संकेत है, कार्यों में रुकावटें, मन परेशान रहेगा। कोई बड़ी मशीनरी और वस्तु की खरीदारी हानि का संकेत नजर आ रहा है। खुद पर नियंत्रण रखकर कार्य करें। महत्वपूर्ण कार्य, व्यवसायिक वार्ता को स्थगित रखना उचित है। धन की कमी से परिवार में कलह और विवाद की संभावना है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? रिश्तों की कदर करें, पारिवारिक जीवन को संतुलित करने का प्रयास करें। बोल अमोलक बोल, ये में तोल पीछे बोल, शब्दों का चयन अच्छा करें। क्या ना करें? नवीन कार्य में पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पास चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। सितारों की चाल अनुकूल है, उत्साहवर्धक समाचार मिलेंगे, भाग्य आपके पक्ष में कर लेगा, रुके हुए सारे कार्य पूर्ण होंगे। व्यर्थ की उलझने, विवाद, तर्क वितर्क से पीछा छूटेगा। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में, राजनीतिक और प्रशासनिक जीवन में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। पारिवारिक जीवन सुखद रहेगा और अपनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। ग्रह गोचर उत्तम फलों का संकेत है। युवाओं के लिए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में सफलता में अच्छे मौके मिलेंगे।
कारोबार और व्यवसाय और नौकरी और कैरियर के क्षेत्र में अपनों का साथ और मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा। क्या करें? घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य में पूर्ण हिस्सा लें और घर परिवार को सहयोग करें। क्या ना करें? दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत कुंभ राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः। शनिदेव के इस मंत्र का जाप करना कुंभ राशि वालों के लिए उत्तम लाभ का संकेत है। नंबर नाइन और बात करते हैं मीन राशि। दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव शुक्रदेव और सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें, समय उत्तम है। सुख और सौभाग्य में वृद्धि होगी, कार्य व्यवसाय में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, नवीन नवीन लाभ स्रोतों की प्राप्ति होगी, उच्च अधिकारी वर्ग का सहयोग प्राप्त होगा और शुभ समाचारों के साथ साथ साथियों का सहयोग भी अच्छा रहेगा और धन प्राप्ति के अच्छे मौके मिलेंगे। कैरियर एजुकेशन के दृष्टिकोण से उत्तम फलों का संकेत है। यदि आप नौकरी में तो मनोनुकूल प्रमोशन, नवीन कार्य में पूंजी निवेश करना शुभ रहेगा, अपनों का साथ मिलेगा। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र से विद्यार्थियों और युवाओं को उत्तम लाभ के संकेत नजर आ रहे हैं। क्या करें? थोड़ा सा पारिवारिक सदस्यों की बात को महत्व दें, उनकी सलाह से काम करें। क्या ना करें? फिजूल खर्ची ना करें। शुभ रंग सात, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति देव की बीज मंत्र का जाप करना मीन राशि वालों के लिए उत्तम रहेगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन मेरा। मित्रों साथियों, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क शक न ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, क्योंकि आंकलन मेरा है और मेरे से कोई भूल या गलती हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।